सत श्री अकाल, कैसे हैं आप सब? तो आप सभी का स्वागत है Poonam Kaur Recipes में। और आज मैं आपके लिए एक बहुत अच्छी सी ब्रेकफास्ट की रेसिपी लाई हूँ, जो कि है मटर के पराठे, जो कि काफी अच्छे से लगेंगे और हम इसमें चीज का ट्विस्ट भी करेंगे। सो देर ना करते हुए चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा लगाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो कप गेहूं का आटा ले लिया है। मटर के जो पराठे होंगे इसमें हम सॉफ्ट आटा बिल्कुल भी नहीं लगाएंगे, थोड़ा सा टाइट आटा लगाकर तैयार करेंगे। मतलब आटा गूंथते वक्त हमें ध्यान देना है कि जितना पॉसिबल हो पानी का इस्तेमाल कम हम करें, ताकि हमारा जो आटा है वो टाइट हो पाए। और साथ ही टाइट होने के साथ साथ उस आटे में लचक भी होनी चाहिए। तो ये देखिए, जितना पॉसिबल था थोड़ा थोड़ा ही मैं पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ और आटे को मसल मसल के गूंथ रही हूँ। लचक वाले आटे के लिए हमें आटे को काफ़ी अच्छी तरह से मसल के गूंथना होता है। और ये देखिए, इस तरह से हम इसे गूंथ कर तैयार कर रहे हैं। अब आप देख पा रहे हैं ऑलमोस्ट आटा बहुत अच्छी तरह से सेट नहीं हुआ, इसलिए हम यहाँ पर थोड़े से लास्ट स्टेज पर देसी घी का एक बड़ा चम्मच डाल देंगे, या आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल से भी इसे सेट कर सकते हैं, बट देसी घी से इससे बहुत अच्छी लचक आ, आ जाती है और ये बहुत अच्छी तरह से तैयार हो जाता है। लास्ट में हम पानी ना डालकर घी से इसे गूंथेंगे कम से कम एक मिनट तक। उसके बाद हम इसे आधा घंटा रेस्ट करने देंगे। अब दूसरी ओर मिक्सचर बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है थोड़ा सा बटर, जो कि ऑप्शनल है, आप रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं। एक कप मैंने यहाँ पर ले लिए हैं, जो कि है फ्रोजन मटर है मेरे, फ्रेश मटर नहीं है, फ्रोजन मटर है। बारीक कटा हुआ हरा धनिया ले लेंगे हम यहाँ पर। प्रोसेस चीज़ ले ली है, जिसे मैंने तीन से चार चीज़ क्यूब्स थे जिसे मैंने कद्दूकस करके रख लिया है। और यहाँ पे अब हम कुछ सूखे मसाले ले लेंगे। सूखे मसाले में लेंगे लाल मिर्च पाउडर, नमक और थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा मैगी मसाला का आधा सैशे लिया है। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो लें, नहीं लेंगे तो भी कोई बात नहीं। मुझे पराठों में मैगी मसाला का टेस्ट काफ़ी पसंद आता है। अब हमने कढ़ाई में थोड़ा सा बटर डाल दिया और साथ ही हम उसमें डाल देंगे मटर। देखिए फ्रेंड्स, ये जो है मेरे फ्रोज़न मटर हैं, तो फ्रोज़न मटर बहुत जल्दी से पक जाते हैं और जो फ्रेश मटर होते हैं उन्हें पकने में थोड़ा सा वक्त लगता है। तो अगर आप फ्रेश मटर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उन्हें एक उबाल आने दीजिए, उसके बाद इस प्रोसेस को कंटिन्यू कीजिए।
अब हमने गैस के फ्लेम को मीडियम टू हाई कर दिया है और उसमें डाल दिया है नमक, हल्दी पाउडर और आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा सैशे मैगी मसाला का और इसे अच्छी तरह से मिलाएँगे। मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए इसे भुनेंगे मतलब इस तरह से भुनना है कि जो हमारे मटर है वो अच्छे से करारे हो जाए। ठीक है, हमें इस तरह से उन्हें भूनकर तैयार करना है। तो सात से आठ मिनट लगेंगे। मैं इसे लगातार मिक्स करते हुए पका रही हूँ। और थोड़ी देर बाद आप देखेंगे जो भी सूखा मसाला हमने इसमें डाला है, उस सारे मसाले की इस पर कोटिंग लग जाएगी। देखिए, और ये अच्छी तरह से तैयार हो जाएँगे। सो अब हम इन्हें गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और एक कढ़ाई में, एक बर्तन में बाहर निकाल लेते हैं। अच्छी तरह से आप मटर को चख भी लीजिएगा, मटर पक जाने चाहिए। फ्रोज़न मटर जल्दी ही पक जाते हैं। अब फ्रेंड्स, आप चाहें तो इन्हें मिक्सर जार में डाल के मिक्सी कर सकते हैं, बट यहाँ पे मैं उस प्रोसेस को इग्नोर करके मैशर का हेल्प कर, हेल्प ले रही हूँ, जिसे पटेटो मैश करते हैं ना, वो मैशर की हम हेल्प लेंगे और मटर को मैश करेंगे कम से कम पाँच से छः मिनट तक। मिक्सी जार में क्या ये बिल्कुल पेस्ट के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा, वो भी अच्छा लगता है, ऐसी बात नहीं है, कई लोगों को वो पेस्ट फॉर्म वाला पसंद आता है, बट मुझे इस तरह से थोड़े साबुत साबुत मटर दिखाई देते हैं करारे करारे से, वो पसंद है, इसलिए मैंने मैशर से ही मैश कर रही हूँ। मैशर से भी ये काफ़ी अच्छी हद तक मैश हो जाते हैं, बट क्या होता है ये बिल्कुल पेस्ट के फॉर्म में कन्वर्ट नहीं होते बस। सो पाँच से छः मिनट तक मैंने इसे अच्छी तरह से दबाकर मैश कर लिया है। जो मटर है वो बैठ जाएँगे मैशर से मैश मैश करने के बाद, तो जब हम उन्हें पराठे में फिल करेंगे तो वो बाहर नहीं निकलेंगे, इसी वजह से मैंने यहाँ पर मैशर से उन्हें अच्छी तरह से मैश कर लिया है। ये देखिए मटर की जो शेप है वो ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुकी है, टुकड़ों में हो चुके हैं, बट पूरे पूरे फिर भी दिखाई दे रहे हैं। सो मुझे इस तरह से पसंद है। अगर आप चाहें तो इन्हें मिक्सी में पीस भी सकते हैं और पीसने के बाद बाकी का जो प्रोसेस है उसे कंटिन्यू कीजिए। सो ये देखिए अच्छी तरह से हमारे मटर मैश हो चुके हैं बहुत। अब उसके बाद मटर का जो मिक्सचर है वो गर्म ही है। हमने जो प्रोसेस चीज़ ले ली थी वो अब हम इसमें डाल देंगे। चीज़ आजकल के बच्चों को काफ़ी पसंद आती है, इसलिए मैंने इसमें चीज़ का इस्तेमाल किया है। नहीं भी अगर आप करेंगे चीज़ का इस्तेमाल तो भी चलेगा, बट साबुत मटर के साथ जब चीज़ आती है ना तो काफ़ी अच्छा लगता है। काफ़ी करारे करारे से मटर लगते हैं, उनके साथ मेल्टेड चीज़ बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन हो जाता है। तो अब हमने इन सारी चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से मिला लिया और हमारा जो आटा था उसने भी अच्छी तरह से रेस्ट कर लिया है, वो भी सेट हो चुका है। तो अब हम आटे की छोटी छोटी सी, बिल्कुल छोटी छोटी सी लोइयां तोड़कर तैयार कर लेंगे। ये देखिए बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं, बिल्कुल नींबू जितनी छोटी छोटी लोइयां बनाकर, दो लोइयां मैंने यहाँ पर पहले बनाकर तैयार कर ली है। अब मैं इनकी रोटी के जैसे बेल लेती हूँ इन्हें, जैसे रोटी को हम नॉर्मली कैसे बेल कर तैयार करते हैं, हमें वैसे ही यहाँ पर बेल कर तैयार करना है। सो ये देखिए एक रोटी हमने बेल ली, बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं बेलेंगे, स्टार्टिंग में थोड़ी छोटी बेलेंगे क्योंकि हमें बाद में इन्हें फिर से बेलना होता है। और दूसरी वाली रोटी की भी लोई तोड़ ली और इसे भी हम बेल लेते हैं।
इसे मैंने फोल्ड इसलिए किया क्योंकि इसकी शेप सेट नहीं हो रही थी, ताकि इसकी शेप शेप प्रॉपरली सेट हो पाए, इसलिए मैंने इसे इसे फोल्ड करके फिर बेला है। तो अब ये देखिए हमारी दोनों छोटी छोटी सी रोटियाँ बनकर तैयार हो चुकी हैं। अब एक रोटी के ऊपर हमने जो मटर की मिक्सचर बनाया था वो सारा हम डाल देंगे। काफ़ी सारा मिक्सचर मैंने डाला है, मुझे बहुत अच्छा लगता है मटर का मिक्सचर। और उसे चम्मच से इस तरह से फैला देंगे चारों ओर। इसे भी हमने मैश कर लिया था तो बड़ी आसानी से ये फैल जाएगा। और उसके ऊपर जो हमने दूसरी रोटी बनाई थी वो रख देंगे और इसके कॉर्नर्स को भी अच्छी तरह से प्रेस करेंगे। उसके बाद आप थोड़ा सा सूखा आटा लगा लीजिएगा। मुझे ऐसा हाथ सेट हो गया बेलने का, इसलिए मैं जल्दी से बेल लेती हूँ। बट आप थोड़ा सूखा आटा लगाइएगा सेफ्टी के लिए और उसके बाद इसे हल्के हाथों से बेलेंगे। ये देखिए, दोनों साइड से हम इसे बेल कर तैयार कर लेंगे। एक साइड से हमने बेल लिया, अब हम इसे दूसरे साइड से भी बेल लेते हैं। सो अब बस इसी तरह से हम सभी पराठे बना लेंगे और उसके बाद अब हम इन्हें सेकते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक पैन गरम कर लिया। गैस का जो फ्लेम है आप मीडियम रखिएगा ऐसे बनाते वक्त। पैन एक बार अच्छी तरह से गर्म हो जाए या तवा जो भी जिस पे भी आप बना रहे हैं वो एक बार अच्छी तरह से गर्म हो जाए, उसके बाद हम इन्हें मीडियम फ्लेम पर थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल लगाते हुए पकाएँगे। कॉर्नर्स पे थोड़ा ज़्यादा ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, कॉर्नर्स अच्छी तरह से पक जाने चाहिए। थोड़ा प्रेस करते हुए कलछी की हेल्प से हम इन्हें पकाएँगे। अब ये गैस के फ्लेम में है तो फिर जो हमारी चीज़ है वो भी अंदर अच्छी तरह से मेल्ट हो जाएगी और ऊपर से जो मटर दिख रहा है वो भी काफ़ी और करारे हो जाएँगे। तो इस तरह से काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन बन जाता है। आप एक बार इस तरह से भी ट्राई कीजिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएँगे। सो अब मीडियम फ्लेम पर हम दोनों साइड से इन्हें सेकेंगे। उसके बाद बस लास्ट में थोड़ा सा बटर लगाएँगे और इसे सर्व करेंगे। ये बनकर बिल्कुल ही तैयार हो चुके हैं।
तो देखा आप सभी ने, हमने थोड़े डिफरेंट वे से मटर के पराठे बनाए हैं। मोस्टली मटर के पराठे मिक्सी में पीस कर बनाए जाते हैं, बट आज हमने इन्हें हल्का दरदरा सा क्रश करके बनाया है। जिन्हें साबुत मटर पसंद है उनके लिए बहुत टेस्टी है। मुझे साबुत मटर काफी अच्छे लगते हैं, तो इसलिए मैंने इसे इस तरह से बनाया। आप इसे एक बार अपने घर पर जरूर ट्राई कीजिएगा और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएँ ताकि आपको मेरे हर वीडियो की लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिल सके। तो अब मैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ मिलूंगी। तब तक के लिए बाय।